नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में कवर करने वाले हैं कि अभी हाल ही में गवर्नमेंट ने आधार कार्ड को लेकर एक चेतावनी जारी की थी, आधार कार्ड की सुरक्षा को लेकर। और गवर्नमेंट ने कहा था कि आधार कार्ड की आप कोई भी फोटोकॉपी जो है वो किसी भी प्राइवेट इंस्टीट्यूट के साथ शेयर ना करें, ये गवर्नमेंट ने बोला था। और इस चेतावनी को कुछ टाइम बाद फिर वापस भी ले लिया गया था। और यहाँ पर बोला गया था कि आधार कार्ड का बहुत ज्यादा मिसयूज हो रहा है, जिसके कारण गवर्नमेंट ने ये स्टेप हटाया। तो अभी देखेंगे मिसयूज कैसे हो रहा है और गवर्नमेंट कैसे इन सब चीजों से निपटने के लिए आगे आ रही है, और आधार कार्ड हर इंसान के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है और कैसे ये ट्रांसपेरेंसी में एक तरीके से बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। इन तमाम बातों को हम इस वीडियो के थ्रू जानेंगे। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए अभी क्या हुआ है, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी कि unique identification authority of India, यानी इसकी शॉर्ट फॉर्म बोले तो UIDAI ने अभी जनता के लिए अपने आधार कार्ड की कोई भी मतलब कि जो फोटोकॉपी किसी भी संगठन के साथ शेयर ना करें, ये चेतावनी उन्होंने जारी की थी। हालांकि इस चेतावनी को वापस ले लिया गया था और ये बात काफी सारे न्यूज़पेपर ने कवर की, the Indian express हो गया, द हिंदू हो गया, और भी काफी सारे न्यूज़पेपर में इस बात को मतलब इस न्यूज को शेयर किया गया था या बताया गया था। और the Indian express के थ्रू ही मैं आप लोगों के साथ ये सारी इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ। तो सारा जो मैं अपना जो इनका मेहनत का सारा इनको श्रेय देता हूँ कि भाई मैंने इनसे ही पढ़ा और इनसे मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं कि unique identification authority of India यानी UIDAI ये है क्या। देखिए ये है एक सांविधिक प्राधिकरण यानी एक स्टैच्यूरी अथॉरिटी है। UIDAI को 12 जुलाई 2016 को आधार अधिनियम यानी आधार एक्ट 2016 के प्रोविजंस का पालन करते हुए इसको ministry of electronics and information technology के तहत इसको रखा गया था, यानी कि उसकी जुरिडिक्शन में इसको रखा गया है। और ये एक स्टैच्यूरी क्या है, एक अथॉरिटी है। UIDAI को इसकी जो स्थापना है भारत सरकार के द्वारा जनवरी 2009 में इसकी प्लानिंग कमीशन के तत्वावधान में एक संलग्न कार्यालय के रूप में की गई थी, यानी इसको स्टार्टिंग में प्लानिंग कमीशन के तहत ही रखा गया था। और यहाँ पर जो जनादेश यानी UIDAI को क्या क्या काम दिया गया है, देखिए इसको काम यह है कि वो सभी निवासियों के लिए, भारत के सभी निवासियों के लिए एक 12 अंकों की एक विशिष्ट यानी एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर जो वो ये जारी करता है। और 31 अक्टूबर 2021 तक UIDAI ने अभी तक क्या किया, 131.6 करोड़ आधार नंबर जारी किए थे। यानी ये न्यूज मतलब कि जो डेटा है वो 31 अक्टूबर 2021 तक का है। अब आगे चलते हैं, अब ये जो चेतावनी दी गई है इसके बारे में बात करते हैं। देखिए UIDAI ने आम जनता को किसी भी संगठन के साथ अपने आधार कार्ड की जो फोटोकॉपी है उसको शेयर नहीं करने की चेतावनी दी थी, क्योंकि इसका दुरुपयोग किया जा सकता है। इसके स्थान पर इन्होंने कहा था कि आप मास्क्ड आधार कार्ड का आप यूज कर लीजिए। इस मास्क्ड आधार कार्ड क्या होता है? मास्क्ड आधार कार्ड होता है कि आधार कार्ड के जो लास्ट के जो 4 अंक होते हैं आप जो प्रदर्शित होते हैं उनका यूज करिए। इसने जनता को कहा था कि जो आप ई आधार होता है ना, जो आप डाउनलोड करते हैं एक साइबर कैफे के अंदर जाके, कि वहां से आपने किसी भी कंप्यूटर से अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर लिया, तो आपको कहा कि वो सार्वजनिक जो पब्लिक कंप्यूटर है एक तो वहां से आप अपना डाउनलोड करना बंद कर दीजिए। साथ ही साथ अगर डाउनलोड कर भी रहे हैं तो वहां पर आप परमानेंट रूप से अपने उस डाउनलोड को हटाइए वहां से, इस डाउनलोड को निकालने के बाद। और केवल वे संगठन जिनको लाइसेंस प्राप्त है UIDAI की तरफ से, वो सिर्फ और सिर्फ आधार कार्ड को ले सकते हैं, आधार कार्ड की फोटोकॉपी ले सकते हैं, उनके पास ही पावर है। अब इसके अलावा आधार कार्ड अधिनियम, आगे मतलब कि आधार कार्ड एक्ट जो है उसकी बात माने तो उन्होंने कहा कि देखिए जो होटल हो गए, जो मूवी थिएटर हो गए, वो आधार कार्ड की जो फोटोकॉपी है एकत्रित नहीं कर सकते, उनको ये अनुमति ही नहीं है, ये बात बोली गई आधार एक्ट के अंदर। अब यहाँ पर आधार डेटा का जो जैसे दुरुपयोग हो रहा है, देखिए आपने देखा होगा कि देश में काफी सारी निजी संस्थाएं ऐसी हैं जो आधार कार्ड पे जोर देती हैं कि आप हमें आधार कार्ड की फोटोकॉपी दे दीजिए, और ऐसे में उपभोगकर्ता क्या होता है कि अपना विवरण उनके साथ, यानी कि अपनी इंफॉर्मेशन उनके साथ शेयर कर सकता है, अपनी डिटेल शेयर कर देता है वो। और अब यहाँ पर किसी भी मतलब फॉर एग्जाम्पल होटल वाले ने आपसे आधार कार्ड की फोटोकॉपी ले ली, तो वहां पर ये कोई भी स्पष्टता नहीं है कि आपकी जो फोटोकॉपी वहां पर दी गई है उसकी उस डेटा का, यानी जो आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन है उसको कैसे सुरक्षित रखा जाएगा। और हाल ही में देखा गया था जैसे कोविड-19 के दौरान जैसे टेस्ट चल रहे थे, परीक्षण चल रहे थे कि कोविड-19 को किसी को कोरोना है या नहीं, तो जहां पर वो प्रयोगशालाओं में जाते थे तो अधिकांश लोगों से कहा जाता है कि आप अपना आधार कार्ड की फोटोकॉपी दीजिए, जबकि कोविड-19 के परीक्षण के लिए कोई भी आधार कार्ड देना अनिवार्य था ही नहीं। बावजूद इसके बहुत सारी प्रयोगशालाओं ने यह सब किया था, लोगों को नॉलेज नहीं थी, लोगों ने बहुत सारी अपने आधार कार्ड जो है वहां पर शेयर किए थे, अपनी इंफॉर्मेशन शेयर की थी। अब उनसे जाके पूछें जो ये प्रयोगशालाएं हैं, तो इनसे अगर जाके कोई पूछे कि आपने जो ये हमसे आधार कार्ड की फोटोकॉपी ली थी, क्या वो आपके पास सेफ है या नहीं, ये जितनी भी लैब्स हैं, अब यहाँ पर कौन इसकी सुरक्षा की जानकारी, मतलब कि एक अथॉरिटी होती है ना कि हम ये अथॉरिटी लेते हैं, हम इसके रिस्पॉन्सिबल होंगे, तो ये कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है, तो यहाँ पर आपको कोई भी नहीं मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर बोला गया है एक एक्सेसिव इम्पोजिशन होता है, यानी जबरन थोपना। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला था, अपने निर्णय सुनाया था कि आप आधार कार्ड की प्रमाणीकरण को केवल भारत के कंसोलिडेटेड फंड से जिनको आप बेनिफिट प्रोवाइड कर रहे हो तो वहां पर अनिवार्य रूप से बना सकते हैं। मतलब कि जिनको बेनिफिट प्राप्त हो रहा है गवर्नमेंट से, तो आप आधार कार्ड को वहां पर एक तरीके से आपने कहा कि उसको मैंडेटरी कर सकते हैं। लेकिन आपको साथ ही साथ अगर आधार कार्ड की जो इन्फॉर्मेशन है वो फेल हो जाती है तो आपको दूसरा एक अल्टरनेटिव वहां पर देना होगा, प्रोवाइड करना होगा। साथ ही साथ बोला गया था कि बच्चों को छूट दी गई थी, लेकिन आंगनबाड़ी होगी या फिर स्कूल में जो रजिस्ट्रेशन हो गया, जैसे बुनियादी अधिकारों के लिए बच्चों को बार बार उनके आधार कार्ड की मांग की जाती रही है। और यहाँ पर बोला गया कि एक मनमाना बहिष्करण हो रहा है। जैसे कि केंद्र और राज्य सरकारों ने आधार कार्ड के लिए कल्याणकारी जो सुविधाएं होती हैं जो केंद्र और राज्य सरकार के द्वारा चलाई जाती हैं, उन्हें कहा है कि उन लाभों से जुड़ाव के लिए आपको एक अल्टीमेटम पद्धति का पालन करते हैं, यानी कि आपको एक अल्टीमेटम दिया जाता है कि आप इस टाइम तक अपने आधार कार्ड को अपने राशन कार्ड के साथ लिंक कर लीजिए, अपने जॉब कार्ड के साथ लिंक कर लीजिए, अपने बैंक अकाउंट के साथ आप जो इसको आधार कार्ड को लिंक कर लीजिए। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो गवर्नमेंट की तरफ से आपको जो भी बेनिफिट्स मिल रहे थे तो वो सारे जो हैं वो सस्पेंड या बंद कर दिए जाएंगे। तो ये एक तरीके से आर्बिट्रेरी यानी मनमाना एक तरीके से थोपना किया जा रहा था कि आधार कार्ड आप मैंडेटरी करिए, मैंडेटरी करिए, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा बोला था कि आप उसके एक अल्टरनेटिव भी प्रोवाइड करिए। बच्चों को आप यहाँ पर आप थोप नहीं सकते बच्चों के लिए, जबकि बच्चों के ऊपर भी ये सब किया गया था। अब यहाँ पर बोला गया है कि धोखाधड़ी प्रवृत्त आधार सक्षम भुगतान प्रणाली, अब ये काफी इंपॉर्टेंट इशू है। देखिए, एक हमारे सामने आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम है। ये एक ऐसी सुविधा है जिसमें किसी व्यक्ति के समक्ष मतलब कि सक्षम बनाती है कि उसको एक इतनी कैपेबिलिटी देती है कि जिसके पास आधार कार्ड से जुड़ा कोई खाता है तो वो भारत के कहीं पर भी जाके बिजनेस कोरस्पॉन्डेंट के साथ अपने बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण के माध्यम से पैसे निकाल सकता है। ये एक तरीके से एक मिनी एटीएम इसको कहा गया था और इसका एक तरीके से जो भ्रष्ट व्यापारी हैं उन्होंने भरपूर इस सुविधा का फायदा उठाया, या फायदा क्या कहेंगे, इसका मिसयूज बहुत ज्यादा किया है धोखाधड़ी करने के लिए। और अभी हाल ही में जो कदम उठाए गए, देखिए जो हमारे देश में जो Comptroller and Auditor General of India है, उन्होंने कहा कि आधार कार्ड जारी करने से संबंधित काफी सारे मुद्दे भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण की इन्होंने निंदा भी की थी कि आप बहुत एक तरीके से आपकी जो सर्विसेज है उसमें बहुत सारी कमियां हैं, ये खुद कैग ने बोला था। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने आधार अधिनियम की धारा 57 यानी 57 को रद्द कर दिया गया था। रद्द क्यों किया था? ये धारा 57 कहती क्या है? देखिए, धारा अधिनियम 57 ये कहती है, यानी सेक्शन नंबर 57 ये कहते हैं, अनिवार्य रूप से जो निजी संस्थाएं नागरिकों के आधार विवरण यानी डिटेल वो एकत्रित करने की अनुमति देते हैं। सर्वोच्च न्यायालय ने यानी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यार आप अगर हर एक इंस्टीट्यूट को बोलेंगे कि आप उनका आधार कार्ड ले सकते हैं तो ये एक तरीके से अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, आप ये नहीं कर सकते। और बाद में 2019 में इसमें अमेंडमेंट किया गया, यानी Aadhaar and other law amendment ordinance 2019, ये जारी किया गया। इसमें कहा गया जो बैंक है, जो टेलीकॉम सेक्टर है, वो क्या कर सकते हैं कि पहचान के लिए प्रमाण के रूप में आप आधार की डिटेल ले सकते हैं, उनको ये अनुमति दी गई थी, बाकियों को नहीं दिया गया था। अब इतना आधार सिग्निफिकेंट क्यों है, इतना महत्वपूर्ण क्या है? देखिए, एक तरीके से इसमें ट्रांसपेरेंसी और गुड गवर्नेंस यानी सुशासन को बढ़ावा मिलता है। अब देखिए, आधार नंबर एक तरीके से तो ऑनलाइन वेरिफिकेशन यहाँ पर एक तरीके की ऑनलाइन है, कॉस्ट इफेक्टिव है, और ये एक तरीके से जो डुप्लीकेट आइडेंटिटी है उनको खत्म करने में बहुत ज्यादा एक हेल्प करता है, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। साथ ही साथ ये निचले स्तर तक मदद करता है, यानी बॉटम पीपल तक भी जाता है। आधार ने बड़ी संख्याओं में ऐसे लोगों को पहचान दी है, आइडेंटिफिकेशन दी है, जिनके पास अभी तक कोई पहचान थी ही नहीं। और इसका उपयोग कई प्रकार की सेवाओं में किया गया। इससे जैसे फाइनेंशियल समावेशन हो गया, ब्रॉडबैंड हो गया, दूरसंचार सेवाएं होंगी, नागरिकों के बैंक खातों में डायरेक्ट आप कोई बेनिफिट प्रोवाइड कर रहे हैं सरकार की तरफ से, तो उसमें ट्रांसपेरेंसी देखने में हमें देखने को मिला था। और एक तरीके से ये न्यूट्रल है। देखिए, आधार कार्ड जो है वो किसी भी जाति, धर्म, उसकी इनकम, उसके हेल्थ, उसकी ज्योग्राफी कहाँ रहता है, उसके आधार पर वर्गीकृत नहीं करता है। जबकि आधार संख्या जो है पहचान का प्रमाण है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपने आधार कार्ड ले लिया तो आप नागरिकता में या फिर आपको डोमिसाइल ऐसा कुछ मिल गया, नहीं। ये एक तरीके से आपको एक 12 डिजिट का एक कोड देगा, आपको बताएंगे कि हाँ आपकी इंफॉर्मेशन थोड़ी बहुत इसके अंदर सेव होती है, आपका बैंक अकाउंट हो गया उससे थोड़ी बहुत रिलेटेड इंफॉर्मेशन आप इसके अंदर आ जाती है, एक आइडेंटिफिकेशन आपको मिल जाएगी, आपके काम चल पड़ेंगे। लेकिन इसका मतलब नागरिकता से बिल्कुल भी नहीं है। अब आगे चलते हैं, जन केंद्रित शासन। इसमें बोला गया था कि देखिए, आधार सामाजिक और वित्त समावेशन, सार्वजनिक क्षेत्र की सुविधाओं में पहुंच में सुधारों, मतलब कि जिनको सोशल, जिनको फाइनेंशियल सपोर्ट करना तो वहां तक पहुंच हो पा रही है सिर्फ सिर्फ आधार कार्ड की वजह से। जो वित्तीय बजट में प्रबंधन सुविधा बढ़ाने और समस्या मुक्त जन केंद्रित शासन को बढ़ावा देने के लिए एक रणनीति उपकरण है। देखिए, आधार कार्ड से काफी सारी इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट को भी मिलती है कि यहाँ पर किन के पास लाभ पहुंचाना है, कौन कहाँ क्या काम कर रहा है, इन सब चीजों को लेकर आधार कार्ड बहुत ज्यादा हेल्प रोल मतलब कि हेल्प करता है, जिससे गवर्नमेंट जो अपनी स्कीम बना पाती है। और यहाँ पर स्थायी वित्तीय पता, देखिए इसका क्या मतलब हुआ, आधार को स्थायी वित्तीय पते के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। यह समाज के उन वंचित और कमजोर वर्गों के वित्तीय समावेशन की सुविधा प्रदान करता है, अतः न्याय और समानता का एक उपकरण है। इस प्रकार आधार पहचान मंच जो है वो डिजिटल इंडिया के प्रमुख स्तंभों में से एक आता है हमारे सामने। आगे की राह क्या है, देखिए सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक फैसला दिया था और उस फैसले का पालन करना चाहिए सरकार को। क्या कहा था, देखिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आपने जो कुछ एक जगह पे मैंडेटरी कर रखा है आधार कार्ड को, आप वहां पर उस मैंडेटरी सिस्टम को आप प्रतिबंधित करिए, रेस्ट्रिक्ट करिए वहां पर, जहां पर आप कुछ चीजें पॉसिबल हो सकती हैं तो उन चीजों को पॉसिबल करिए बिना आधार कार्ड के।
दूसरा यहाँ पर बोला था अगर आपने आधार कार्ड को एक तरीके से मैंडेटरी कर रखा है तो आप एक तरीके से अगर वो आधार कार्ड कहीं फेल होता है तो उसका एक विकल्प भी आप तैयार करिए। इसके अलावा बच्चों के लिए बिना शर्त के वहां पर छूट प्रोवाइड करने की बात की गई थी, ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला था। लाभ वंचना निषेध, अब यहां पर बोला गया कि आपने कहा कि आपका आधार कार्ड अगर इससे लिंक नहीं होगा तो आपको गवर्नमेंट की तरफ से जो भी बेनिफिट, जो भी चीजें आपको गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है वो बंद कर दी जाएंगी, सस्पेंड कर दी जाएंगी। तो आप एक तरीके से उन नामों को पहले ही स्पष्ट करिए, सामने लेके आइए कि जिनको आप हटाए जाने की संभावना है, और उनको नोटिस प्रोवाइड करिए, उनको जवाब देने या अपील करने का टाइम दीजिए और प्रॉपर टाइम दीजिए। साथ ही साथ आपने अगर उनके रीजन भी आपको बताना होगा कि आपने उनके डिलीट इंफॉर्मेशन जो डिलीट किया या फिर आधार कार्ड जो भी डिलीट किया वो क्यों डिलीट किया है, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको देनी होगी। और जो भी दिनांक या कारण सहित विलोपन के सभी मामलों को पूर्व या पश्चात प्रकटीकरण, यानी कोई पहले मांगे तो पहले आपको उसका रीजन बताना होगा, अगर आपने उसका डिलीट कर दिया तो बाद में अगर आपसे कोई पूछना है तो आपको तब भी उसका रीजन बताना होगा। फिर यहाँ पर मजबूत सुरक्षा उपायों की बहुत ज्यादा जरूरत है, जैसे कि National Payment Corporation of India को आधार सक्षम भुगतान प्रणाली की कमियों और उचित शिकायत निवारण सुविधाओं के खिलाफ जल्दी से जल्दी मजबूत सुरक्षा उपाय करने चाहिए। तो ये हो गया हमारे सामने आधार कार्ड इतना इंपॉर्टेंट क्यों है हमारे लिए, एक आइडेंटिफिकेशन के तौर पे जिनके पास कोई भी आइडेंटिटी नहीं है तो उनको ये आइडेंटिटी देता है, जिससे काफी सारे काम उनके चल जाते हैं। इवन आज की डेट में हम देखते हैं कि जॉब के अंदर भी आधार कार्ड मांगा जाता है। खैर, तो उम्मीद करता हूं कि ये पूरा लेक्चर आप लोगों को समझ में आ गया होगा। फिर से बता देता हूँ, पीडीएफ जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, अपने संबंधियों के साथ, और चैनल को भी शेयर कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this.